राधे राधे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कृष्णा और आप सबका फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel perfect trading chart में। तो गाइज़ आज मैं बात करने वाला हूं waaree energies लिमिटेड आईपीओ के बारे में। तो चलिए आज की वीडियो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। वीडियो का एंड तक जरूर देखना गाइज़, और जिसे भी वीडियो अच्छी लगे हो सब्सक्राइब कर देना और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना, और एक कमेंट सेक्शन में आप कमेंट बता सकते हो कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो गाइज़ आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम एक बार देख लेते हैं waaree रिन्यूएबल्स। तो जिन्हें नहीं पता है उन्हें मैं बता दूं, waaree रिन्यूएबल्स एक टाइम का मल्टी बैगर स्टॉक रह चुका है गाइज़। वो दो तीन रुपये का स्टॉक था, दो तीन रुपये से वो तीन हज़ार रुपये तक चला गया था। तो एक बार हम उसका चार्ट देख लेते हैं कि कैसी उसकी परफॉर्मेंस थी, फिर हम फटाफट से आईपीओ के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो waaree रिन्यूएबल्स का अगर हम चार्ट देखेंगे तो आज के दिन का जिन्हें नहीं पता होगा उन्हें तो लग, नॉर्मल लग रहा होगा कि ठीक है ओके ओके स्टॉक है, बट अगर किसी ने उसका वन मंथ का या फिर सिक्स मंथ्स का चार्ट देखा होगा तो भी नहीं। But guys five years, yes, अगर आप उसका फाइव ईयर्स का चार्ट देखोगे गाइस तो ये स्टॉक एक टाइम पे डेढ़ रुपये पे था, डेढ़ रुपये से वो गया है गाइस थ्री थाउजेंड समथिंग। तो जिस किसी ने भी उसको लिया होगा ना भाई, आज तो करोड़पति बन के बैठा होगा। <laughs> तो किसी ने अगर बाय किया था ये स्टॉक भी तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकता है गाइस। कमेंट सेक्शन उसी लिए होता है, बट आप कोई कमेंट ही नहीं करते उसमें। तो गाइस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगती है। अगर आप कुछ सजेशन देना चाहो तो दे सकते हो मुझे। बट अगर आप देखोगे तो waaree रिन्यूएबल्स ने काफ़ी एक अच्छा रिटर्न दिया था। पेनी स्टॉक था वो, पेनी स्टॉक से काफ़ी मल्टी बैगर स्टॉक बन चुका है वो। और अब आ गया है waaree energies आईपीओ आ गया है। तो अभी हम लोग फटाफट से आईपीओ की डिटेल देख लेते हैं। तो बिना किसी देरी के गाइस फटाफट से हम आईपीओ के ऊपर नज़र डाल लेते हैं कि हमें अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए। मैं लास्ट में मेरा एडवाइस दे दूंगा, बट आपको अप्लाई करना नहीं करना है आप खुद की स्टडी से डिसाइड कर लेना गाइस। मैं एक मेरा पॉइंट ऑफ व्यू रख देता हूँ। तो पहले हम इसकी नॉर्मल इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। waaree energies जो आईपीओ है वो ओपन होने वाला है ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को, दैट इज़ मंडे। क्लोज होने वाला है ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को, वेडनेसडे को। बेसिस ऑफ अलॉटमेंट जो है वो ट्वेंटी फोर को पता चलेगा मिडनाइट और मे बी नेक्स्ट डे। तो जिन्हें नहीं लगेगा गाइस उन्हें नेक्स्ट डे रिफंड आना स्टार्ट हो जाएगा, और जिन्हें लग जाएगा तो वो गाइस कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ये वीडियो देखने के बाद में जब उनको अलॉटमेंट होगा। और जिनको मिल जाएगा उनके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा डीमेट अकाउंट में। और लिस्टिंग डेट जो उसकी होने वाली है वो होने वाली है twenty eight to Monday to Monday ये होने वाला है गाइस। मंडे से आईपीओ स्टार्ट होगा और मंडे को ही लिस्टिंग होगी। ओके गाइस, तो अब हम आगे की इन्फॉर्मेशन देखते हैं।
तो गाइज़ हम वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, जो जो काम की details है हम वो फटाफट देख लेते हैं। तो जो आई उसका फेस वैल्यू होने वाला है आईपीओ का वो होगा टेन रुपीज़ का। प्राइस बैंड रहने वाला है चौदह सौ सत्ताईस से पंद्रह सौ तीन के बीच में। लॉट साइज़ जो होगा गाइज़ वो होंगे नंबर ऑफ़ शेयर्स जो नाइन रहेंगे और ये एन और बी दोनों में लिस्ट होने वाला है। ओके गाइज़ अब हम अगर बात करें इसकी लॉट साइज़ की तो लॉट साइज़ जो रहने वाला है, मैंने बताया नंबर ऑफ़ शेयर जो होंगे वो नाइन होंगे। अमाउंट जो होगा वो होगा thirteen thousand five twenty seven retailer के लिए जो मिनिमम वन लॉट लगाएँगे तो उन्हें इतने रुपये का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा आईपीओ के लिए। रिटेलर जो है मैक्सिमम फोर्टीन लॉट लगा सकते हैं तो फोर्टीन लॉट के लिए आपको लगेगा one lakh eighty nine thousand three seventy eight. Okay, फिर then S M E I P O के लिए मिनिमम मैक्सिमम और जैसे भी आप लगाना चाहोगे इस। ओके तो मुझे तो लगता है गाइज़ ये आईपीओ अच्छा ही जाने वाला है और एनर्जी सेक्टर से रिलेटेड है और मैंने आपको ऑलरेडी बताया waaree रिन्यूएबल्स का भी। और जिस हिसाब से मार्केट में एनर्जी सेक्टर के अगर आप किसी भी आईपीओ को कंपेयर करोगे तो गाइज़ ओवरऑल सब आईपीओ अच्छे गए हैं। तो हम फटाफट से देख लेते हैं इसका gmp. तो गाइज़ अब हम अगर इसकी gmp की बात करें तो gmp इसका चल रहा है एक सौ एक परसेंट। तो अभी तक तो gmp इसका गाइज़ ओवरऑल अच्छा ही है। आईपीओ मंडे को ओपन होगा, नेक्स्ट वेडनेसडे को क्लोज होगा, वन वीक है तो वन वीक में कुछ भी हो सकता है। आपको क्या लगता है इसका gmp तब तक और बढ़ेगा या फिर कम होगा? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए गाइज़। तो गाइज़ अगर वीडियो आज की अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना, वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर देना और आपके दोस्तों के साथ जो भी शेयर मार्केट में इंटरेस्टेड हो उनके साथ वीडियो को शेयर कर देना। So bye bye guys, good night. कल मिलते हैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ Perfect Trading Chart चैनल पे।
Thank you for watching. Like, comment, and subscribe.